दुर्ग के पद्मनाभपुर थाना क्षेत्र में विगत दिनों लगातार चोरी की घटना की शिकायत के बाद दुर्ग पुलिस चोरों की तलाश में जुटी थी। वहीं पुलिस की सजगता से कसारी डी सिविल लाइन में हुई चोरी के मामले में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।
दुर्ग में कसारीडीह सिविल लाइन स्थित शिवदास कातुलकर के निवास में विगत दिनों हुई चोरी के मामले में पद्मनाभपुर थाना पुलिस को सफलता मिली है। पद्मनाभपुर थाना प्रभारी अक्षत सामद्रा ने बताया कि सिविल लाइन में चोरी की घटना को अंजाम देने वाले दो आरोपी सुनील सोनमोगरी तथा दिलीप देवराज दोनों निवासी देवारपारा दुर्ग को पुलिस ने पकड़ा है। वहीं अन्य मामलों में भी पुलिस आरोपियों की तलाश में लगी हुई है। गौरतलब है कि दुर्ग में लगातार हो रही चोरी के मामले में दुर्ग पुलिस लगातार सजगता दिखाते हुए आरोपियों की पतासाजी कर आरोपियों को धर दबोच रही है। इसी कड़ी में पद्मनाभपुर पुलिस ने दो आरोपियों को पकड़ा एवं अन्य मामलों में फरार आरोपियों की पतासाजी कर रही है। ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.